हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के ऑनलाइन चैनल पर। टॉपिक है हमारा चक्रवृद्धि ब्याज Compound Interest, उसका हम देख रहे हैं सेकंड पार्ट। देखते हैं सेकंड पार्ट। कुछ क्वेश्चन हमने कर लिए थे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 से 18 क्वेश्चन हम पार्ट वन में कंप्लीट कर चुके हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 19, देखिए क्वेश्चन नंबर 19 आपको कह रहा है ब्याज की प्रभावी वार्षिक दर जो अर्धवार्षिक आधार पर देय हो 6% वार्षिक के नामांकित दर से मेल खाती है वो क्या होगी। ठीक है, तो आपको क्या करना है, ब्याज की प्रभावी वार्षिक दर जो अर्धवार्षिक आधार पर देय हो, हाफ ईयरली देखना आपको, हाफ ईयरली देखना है। प्रिंसिपल हमें यहाँ पर पता नहीं है कि प्रिंसिपल कितना है, तो फॉर एग्जाम्पल प्रिंसिपल हम मान लेते हैं कितना, कुछ भी मान सकते हैं, हमने हंड्रेड रुपीज मान लिया। ठीक है, अब हाफ ईयरली है, अमाउंट के बारे में बात करूं तो अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल जो कि मैंने हंड्रेड माना है, फिर hundred plus R, half yearly है तो आर क्या हो जाएगा आधा, तो सिक्स परसेंट का हाफ कर लूंगा तो कितना हो गया थ्री परसेंट अपॉन वन हंड्रेड, और टाइम क्या हो जाता है आपका डबल, तो आप देख सकते हो एक साल है तो एक का डबल कितना होगा दो हो जाएगा। चलिए कितना है one zero three upon one hundred multiply one zero three upon कितना वन हंड्रेड, कैंसिल होने के लिए वन हंड्रेड से ये वन हंड्रेड सीधा सीधा कैंसिल हो गया, ये हो गया वन जीरो थ्री का स्क्वायर अपॉन कितना वन हंड्रेड, वन जीरो थ्री का स्क्वायर हम लिख सकते हैं वन जीरो सिक्स जीरो नाइन, निकाल भी सकते हैं। कैसे निकालते हैं, स्क्वायर वाला जो वीडियो है उसमें आपको दिख जाएगा। अपॉन में कितना है वन हंड्रेड, तो ये कितना आ रहा है, ये आ गया आपके, ठीक है, तो आप देख सकते हो प्रिंसिपल कितना था आपके पास वन हंड्रेड, अमाउंट कितना आ रहा है one hundred six point zero nine, तो इंटरेस्ट कितना हो गया, ये कितना ज्यादा है इससे, ये ज्यादा आपका सिक्स पॉइंट जीरो नाइन, तो सिक्स पॉइंट जीरो नाइन आपको इंटरेस्ट मिल रहा है वन हंड्रेड पर, तो परसेंटेज में कितना हुआ वही, तो आंसर हो जाएगा हमारा सिक्स पॉइंट जीरो नाइन परसेंट, जो कि ऑप्शन कौन सा सही है, चौथा। चलिए ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। बात करते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी के बारे में, क्या कर रहा है क्वेश्चन नंबर टू जीरो ट्वेंटी देखते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है आपको किसी राशि आठ प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से प्रथम वर्ष का ब्याज आपको कह रहा है। अब प्रथम वर्ष का कौन सा ब्याज कह रहा है, सरल कह रहा है या चक्रवृद्धि कह रहा है? तो for the first year simple और कंपाउंड दोनों इंटरेस्ट क्या होते हैं, सेम होते हैं। प्रथम वर्ष के लिए सरल और चक्रवृद्धि ब्याज दोनों ही एक समान होते हैं, तो कोई सा भी ब्याज कहे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि पहले साल में तो दोनों बराबर होंगे। तो फर्स्ट ईयर का आपका इंटरेस्ट है कितना अड़तालीस, तो आपको पूछ रहे हैं दूसरे वर्ष का ब्याज क्या होगा और कौन सा ब्याज पूछ रहा है, Compound Interest पढ़ रहे हैं, चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ रहे हैं, तो वही ब्याज आपको पूछा जा रहा है। ठीक है, ठीक है, तो फर्स्ट ईयर का कितना आपका अड़तालीस, कौन सा, चाहे ऐसा ही बोले या सीआई बोले, सरल ब्याज बोले या चक्रवृद्धि ब्याज बोले, एक ही बात है। सेकेंड ईयर का कितना होगा, जितना ये था उतना तो होगा ही, साथ ही साथ इस पर भी आपको इंटरेस्ट मिलेगा। इस पर कितना इंटरेस्ट मिलेगा, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो 48 पर आपको 8% के अकॉर्डिंग क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा। तो 48 का 8% निकाल लो, जितना आएगा वो 48 में ऐड कर लेंगे यहाँ पर ले जाकर, ठीक है। तो 48 पर 8% के अकॉर्डिंग कितना इंटरेस्ट हो गया, इसका ऐसे मल्टीप्लीकेशन कर लेते, ये हो गया 64, फिर 6, 8 का 4 से हो गया 32 और 6 हमने कर लिया तो ये हो गया कितना 38। तो ये हो गया 3.84 रुपीस का आपको क्या हो रहा है, 48 पर इंटरेस्ट मिल रहा है। तो फर्स्ट ईयर 48 था तो सेकंड ईयर 48 तो मिलेगा ही, 48 पर भी इंटरेस्ट मिलेगा। तो 48 पर इंटरेस्ट मिला कितना, 3.84 का। तो आपको यही पूछा जा रहा है दूसरे वर्ष का Compound Interest कितना होगा, बिल्कुल इनको ऐड कर लीजिए, यही दूसरे साल का Compound Interest. 48 और 3 हमने कर लिया, कितना हो गया ये 51, तो 51.84 हमारा आंसर होगा, जो कि हम देख सकते हैं ऑप्शन सेकंड जो है वो आपका बिल्कुल सही है। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर 20। बात करते हैं 21 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 21, देखिए। <clears throat> किसी धन पर 5% वार्षिक दर से 2 वर्ष का साधारण ब्याज 500 रुपए है, इस धन पर इसी दर से इतने ही समय का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा ये हमें बताना। देखिए 2 वर्ष का साधारण ब्याज दे रखा आपको 500 रुपए। जैसा कि आपको पता है साधारण ब्याज हर वर्ष क्या होता है एक समान, तो 2 वर्ष में 500 है तो हर वर्ष कितना हो गया 250 रुपए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब फर्स्ट ईयर जो है कितना है, 250 है, क्या ऐसा ही, तो फर्स्ट ईयर सीआई भी कितना है 250 ही है। चलिए सेकंड ईयर की बात करूं मैं, तो second year SI simple interest तो 250 का 250 ही रहेगा, लेकिन बात यहां पर किसकी हो रही है, चक्रवृद्धि ब्याज Compound Interest की। तो 250 था first year, first year SI और सीआई दोनों सेम होते हैं, तो सेकंड ईयर क्या होगा, सीआई Compound Interest जितना था उतना तो होगा ही, साथ ही साथ इस पर भी इंटरेस्ट आपको मिलेगा। कितना मिलेगा, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है और वो कितनी है 5%, तो 250 का 5% हम इंटरेस्ट ले लेते हैं, ठीक है। तो 25 का इससे कर लिया कितना 125 अपॉन में कितना 100, तो मैं देख सकता हूँ 12.5 रुपीज मुझे इंटरेस्ट मिल रहा है, ठीक है। तो 12.5 रुपीज का इंटरेस्ट मिल रहा है, तो ये लीजिए 12.5 रुपीज का इंटरेस्ट ले लेते हैं। तो टोटल कितना हो गया सेकंड ईयर के लिए, आपको क्या पूछ रहा है, इतने ही समय का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। तो only for the second year देखूं तो कितना दिख रहा है आपको 250 और ये 12.5, तो इसको ऐड कर लेते हैं तो ये आ गया 262.5।
अब क्वेश्चन ये है कि दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, तो कुल मिलाकर कितना हो गया वो पूछा जा रहा है, तो वो भी हम बता सकते हैं। पहले साल का कितना है 250, दूसरे साल का कितना है दो सौ बासठ पॉइंट कितना पांच, तो दोनों मिलाकर आपको टोटल पूछा जा रहा है, तो टोटल कर लेते हैं, जो कि आ गया कितना 512.5। ऑप्शन में नहीं है तो हम कह देंगे ऑप्शन होगा नन ऑफ दीज, मतलब इनमें से कोई नहीं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 22 देखिए। यदि 5000 4% वार्षिक ब्याज की दर पर दिए जाएं तो डेढ़ वर्ष वन एंड हाफ ईयर बाद वार्षिक और अर्धवार्षिक ब्याज पर ब्याज की गणना करने पर उनका अंतर जो है वो कितने रुपए का होगा, ये हमें बता। चलिए देखते हैं। प्रिंसिपल आप देख पा रहे हैं कितना है 5000, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ईयरली की, वार्षिक तौर पर। अमाउंट देखें तो अमाउंट कितना होगा, प्रिंसिपल 100 प्लस आर, आर कितना है 4 है, ईयरली हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। टाइम कितना है यहाँ पर, टाइम आपको दे रखा है वन एंड हाफ ईयर, तो वन एंड हाफ ईयर दे रखा है तो पहले 1 ले लेते, फिर 100 प्लस इसको कर लेंगे वन बाई टू हाफ कर लिया, क्योंकि अगला जो साल है वो आधा साल है तो इसको आधा कर लिया। चलिए अभी इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये आ गया 5000, ये 104 अपॉन 100 मल्टीप्लाई, ये हो गया कितना 2, 102 अपॉन 100, ठीक है। कुछ कैंसिल होने के लिए बिल्कुल तीन जीरो से ये तीन जीरो कैंसिल हो गए, 5 से ये 10 चला गया दो बार, इससे हमने इसको कर लिया या उसको कर लो एक ही बात है, ये चला गया आपके कितना 52। इसको हम देख लेते हैं कितना आ रहा है, ये 102 का 52 से ये हो गया 4, ये 0, ये 2, ये 5 का 2 से 10, फिर ये कितना 1 और ये कितना 5, तो ये हो गया आपके 4035। ये तो अमाउंट आया, इसमें से प्रिंसिपल जो है वो हम लेस कर लें, तो इसमें से प्रिंसिपल हमने लेस कर लिया, तो मेरे पास आ गया कितना 304 आ गया क्या Compound Interest, किसका ईयरली का, मतलब वार्षिक तौर से आ चुका है 304 रुपए, ठीक है। कब, डेढ़ साल के लिए, वन एंड हाफ ईयर के लिए। अब बात करते हैं जब हाफ ईयरली हो तब, तो उसको भी देख लेते हैं। तो हाफ ईयरली होगा तो हमें पता है जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट हम क्या कर देंगे, आधी कर देंगे, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट को हम कर देंगे आधा। चलिए, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगी आधी और जो टाइम है वो क्या हो जाता है डबल। तो इसका मतलब यहां पर देख लेते हैं, बात करते हैं अर्धवार्षिक की, हाफ ईयरली टाइम कितना हो जाएगा, डेढ़ की जगह तीन हो जाएगा और रेट कितनी हो जाएगी, चार की जगह दो हो जाएगी। ठीक है, चलिए प्रिंसिपल है हमारे पास फाइव थाउजेंड, फिर हंड्रेड प्लस आर करेंगे, हंड्रेड प्लस कितना करेंगे टू, तो वन जीरो टू होगा, वन जीरो टू अपॉन वन हंड्रेड कितने टाइम्स आएगा, थ्री टाइम्स, क्योंकि हाफ ईयरली है तो छः छः महीने से ब्याज लेंगे तो डेढ़ साल में तीन बार आपको ब्याज लेना पड़ेगा। चलिए इसमें से हम लेस कर लेंगे फिर क्या फाइव थाउजेंड, तो इंटरेस्ट आ जाएगा। कैंसिल होने के लिए कुछ है बिल्कुल, दो से ये दो गया, इस पूरे को कर लिया दो, फिर इसको कर लेते हैं कितना फिफ्टी वन। ठीक है, और कुछ कैंसिल हो रहा है नहीं, तो फिर अब इनको और भी कैंसिल कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ कैंसिल कर लेते हैं, ये गया आपके कितना फिफ्टी वन, तो ये कितना हो गया आपके फिफ्टी, और भी कर लेते हैं, ये गया आपके फिफ्टी वन, तो ये हो गया कितना ट्वेंटी फाइव। तो हम देख सकते हैं fifty one into fifty one into fifty one दिख रहा है आपको, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये फिफ्टी वन का क्यूब है, तो फिफ्टी वन का क्यूब हम लिख सकते हैं जो कि होगा कितना one three two six five one, upon में क्या दिख रहा है आपको ट्वेंटी फाइव, माइनस क्या करना आपको फाइव थाउजेंड करना है, मतलब पांच हजार करना। तो एक सौ बत्तीस one three two six five one में हम डिवाइड कर लेंगे किससे, हम डिवाइड कर लेते हैं इसको ट्वेंटी फाइव से, तो ये आपको दे देगा फाइव थ्री जीरो, फिर गया सिक्स, फिर पॉइंट में कुछ है तो ये पॉइंट में आ जाएगा आपके कितना जीरो और ये कितना फोर। चलिए इसमें से फाइव थाउजेंड लेस कर लेते हैं तो हमारा इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो ये इंटरेस्ट मिल रहा है आपको, ये पाँच हज़ार तीन सौ छः पॉइंट जीरो चार है और वो कितना है पाँच हज़ार, तो इसमें से कम करते हैं कितना आ रहा है तीन सौ छः पॉइंट जीरो चार। तो ये आया हाफ ईयरली का इंटरेस्ट, ये आया आपके पास ईयरली का इंटरेस्ट, अर्धवार्षिक वो वार्षिक हो तो इसका अंतर बताना है, अंतर देख लेते हैं। तीन सौ छह पॉइंट जीरो चार माइनस तीन सौ चार कितना है टू पॉइंट जीरो फोर आएगा डिफरेंस, जो कि हमारा आंसर होगा। और वो हम देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन दिख रहा है आपको, आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं।
देखिए बारह सौ रुपए पर एक साल के लिए दस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से अर्धवार्षिक गणना करने पर सरल ब्याज व चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर क्या होगा। जैसा कि आपको पता है सिंपल इंटरेस्ट और Compound Interest के लिए आपको डिफरेंस निकालना है, तो difference for the two year for the three year हमें पता है, वो दो साल और तीन साल नहीं, दो बार और तीन बार का जो अंतर होता है वो है। तो यहां पर अगर हम देखूं तो एक साल की बात हो रही है और शर्त कौन सी आपको बोल रहा है अर्धवार्षिक, तो एक साल है अर्धवार्षिक बोल रहा है तो इसका मतलब साल में दो बार ब्याज हो गया, तो जो दो वर्ष का अंतर होता था वही फॉर्मूला आप सीधा लगा सकते हैं। वो दो वर्ष का नहीं हर वर्ष होता था, इसलिए दो वर्ष में दो वर्ष ही बोलते थे, लेकिन वो एक्चुअल में दो बार मिलने वाला जो ब्याज होता था उसका डिफरेंस था। तो एक साल की बात हो रही है, अर्धवार्षिक हो रही है, तो इसका मतलब साल में दो बार हो गया, तो वही हमें दो बार के लिए निकालना। तो प्रिंसिपल कितना हो गया यहाँ पर बारह सौ, टाइम कितना आपका वन ईयर, हाफ ईयरली होगा, अभी देखते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है टेन परसेंट, लेकिन जब शर्त है आपकी अर्धवार्षिक की तो प्रिंसिपल तो कोई चेंज नहीं, टाइम कितना हो जाएगा टू टाइम्स और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी हो जाएगी आधी। अब हमें पता है जब दो बार के लिए Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस निकालना होता है तो हमें फॉर्मूला पता है क्या होगा, वो डिफरेंस जो है वो अंतर जो है वो होता है आपके प्रिंसिपल आर अपॉन वन हंड्रेड का स्क्वायर। तो प्रिंसिपल मैं देख सकता हूं कितना है ट्वेल्व हंड्रेड, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है फाइव, वन हंड्रेड और उसका क्या स्क्वायर। ठीक है, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं बस, आगे हमारा आंसर तो बारह सौ पांच का स्क्वायर पच्चीस और ये कैंसिल, ये भी फोर टाइम्स और ये कितना थ्री टाइम्स, आंसर आ जाएगा कितना तीन रुपए, जो कि हमारा ऑप्शन सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होता हुआ नजर आ रहा है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी फोर के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये इंस्टॉलमेंट वाले हैं, तो देखते हैं इंस्टॉलमेंट वाले हमने सिंपल इंटरेस्ट में भी किए थे, इंस्टॉलमेंट वाले Compound Interest में भी, सिंपल इंटरेस्ट में तरीका अलग था, इसमें भी तरीका अलग रहेगा। देखिएगा एक तो तरीका होता है, क्वेश्चन कह रहा है जैसे ही आपको एक व्यक्ति तीन हजार तीन सौ दस रुपए उधार लेता है, वह इस धन को चक्रवृद्धि ब्याज की दस प्रतिशत से तीन वर्ष में तीन बराबर किस्त के रूप में वापस देता है, तो बताइए हर एक किस्त का मान कितना होगा। एक तरीका तो होता है कि आप फॉर्मूला लगा लें। फॉर्मूला कैसे, जितना आपने उधार लिया वो पैसा, माना कितना उधार लिया आपने, फॉर एग्जाम्पल आपने उधार लिया कितना वाई रुपए, जो कि यहां पर तीन हजार तीन सौ दस रुपए।
Multiply x upon one plus R upon hundred, ठीक है, फिर x upon one plus R upon hundred का स्क्वायर, फिर x upon one plus R upon hundred का क्यूब। इस तरीके से ये फॉर्मूला जो है चलता रहता है। दो साल है तो यहाँ तक काम में ले लेंगे, तीन साल है तो यहाँ तक काम में ले लेंगे, चार साल होगा तो और आगे काम में ले लेंगे। लेकिन फॉर्मूले में जाने की जरूरत नहीं है, हम बिना फॉर्मूले के सीधा सीधा इसको कर लेंगे। कैसे देखिएगा, कितना दे रखा आपको टेन परसेंट, तो सबसे पहले तो वन प्लस आर परसेंट निकालिए। वन प्लस आर परसेंट मतलब टेन परसेंट, ये कैंसिल हो गया तो आप इसको लिख सकते हैं इलेवन अपॉन कितना टेन, ठीक है। जो हर एक किस्त का मान निकलना है वो हर एक किस्त का मान, हर एक इंस्टॉलमेंट का मान क्या होगा, इधर हम देखते हैं कितना पैसा उधार लिया है, पैसा उधार ले रखा है, हर एक किस्त जो होगी, इंस्टॉलमेंट जो होगी वो क्या होगी, उधार कितना ले रखा है तीन हजार तीन सौ दस, मल्टीप्लाई करना आपको किससे, वन प्लस आर परसेंट से। वन प्लस आर परसेंट कितना आया इलेवन अपॉन टेन, ये लिख दिया सबसे पहला काम हमने यहाँ। अब यहाँ पर एक फ्रैक्शन और आना है, वो फ्रैक्शन क्या होगा वो हम देखते हैं। देखिएगा आपका आ चुका है वन प्लस आर परसेंट, इसको कर दीजिए अब उल्टा, तो इसको उल्टा करके हमें रेशियो लेकर आना है। तीन साल है तो तीन रेशियो आएंगे, दो साल होगा तो दो रेशियो आएंगे, चार साल होगा तो चार रेशियो आएंगे। अभी तीन साल की बात हो रही है तो तीन रेशियो आएंगे। तो रेशियो निकालते समय हम क्या करेंगे, पहला तो वन ही होगा रेशियो, दूसरा होगा इसका उल्टा, तो ग्यारह दस का उल्टा दस ग्यारह। अब तीन रेशियो निकालने तो तीसरा क्या होगा, इसका स्क्वायर, तो टेन का स्क्वायर वन हंड्रेड और इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन, बस आगे आपका रेशियो। तो आप देख सकते हैं इसको सॉल्व करूंगा मैं तो इसके नीचे कुछ भी नहीं है, ये कितना इलेवन और ये कितना है वन ट्वेंटी वन, तो वन ट्वेंटी वन का वन से वन ट्वेंटी वन, इलेवन से वन ट्वेंटी वन, इलेवन टाइम्स जाएगा और टेन से मल्टीप्लाई वन वन जीरो और वन ट्वेंटी वन से वन ट्वेंटी वन वन टाइम गया तो ये कितना वन हंड्रेड। तो कुल मिलाकर हमारे पास ये तीन साल के लिए रेशियो आ चुका है, ठीक है आपके पास। अब देखिए यहां पर मैंने कहा था एक फ्रैक्शन वैल्यू और लिखनी, एक भिन्न और लिखनी, और वो भिन्न क्या होगी, इन तीनों में जो सबसे बड़ा है उसे लिखेंगे ऊपर, तो सबसे बड़ा है इन तीनों में एक सौ इक्कीस, नीचे लिखेंगे इन तीनों का टोटल सौ, दो सौ और तीन सौ और तीन सौ इकतीस। चलिए अब जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल हम कर लेते हैं। तो कैंसिल होने के लिए क्या क्या है देखते हैं जरा। ये गया कितना एक बार, ये भी गया। आपको हर एक किस्त का मान निकालना था, हर एक इंस्टॉलमेंट का मान निकालना था, जो कि आ चुका है ग्यारह का तेरह से गुणा मतलब तेरह सौ इकतीस रुपए, जो कि हम देख सकते हैं ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा हमारा, सेकेंड ऑप्शन।
ठीक है, जैसा कि मैंने कहा इसको फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, लेकिन फॉर्मूले में काफी टाइम लगेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ इतना सा काम करना, हर एक इंस्टॉलमेंट पूछी है वो निकालनी है, तो वो हर एक इंस्टॉलमेंट निकलेगी कैसे, जितना पैसा उधार लिया मल्टीप्लाई वन प्लस आर परसेंट लिख दिया यूं का यूं यहाँ पे। फिर तीन साल है तो तीन रेशियो निकालना है, और फिर उन तीनों रेशियो में जो सबसे बड़ा है उसको लिखना है यहाँ ऊपर और नीचे लिखना है इन तीनों का टोटल। दो साल होता तो दो ही रेशियो निकालते, तो उस समय हम रेशियो निकालते समय क्या करते हैं, जो वन अपॉन आर परसेंट आया उसको उल्टा कर लेते हैं। तो पहला रेशियो तो वन ही रहेगा, नेक्स्ट वाला होगा जो उल्टा करने पर आया वो, फिर तीसरा साल है तो इसका स्क्वायर कर लेंगे, अगर चार साल के लिए होता तो अगले में इसका क्यूब कर लेते, ठीक है, तो क्यूब करके यहाँ लिख लेते एक हजार और नीचे लिख लेते कितना तेरह सौ इकतीस, लेकिन तीन साल ही है तो हो गया तीन का रेशियो हमारा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कह रहा है आपको सात हजार छह सौ बीस रुपए का ऋण लिया गया है, तीन बराबर किस्तों में चुकाना है और ब्याज की दर बताई गई है सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत। तो बताइए हर एक किस्त का मान क्या होगा, निकाल सकते हैं। तो हर एक इंस्टॉलमेंट निकालनी है तो बिल्कुल कैसे निकलेगी, उधार कितना है सात हजार छह सौ बीस रुपए का। चलिए यहां आएगा वन प्लस आर परसेंट की वैल्यू, तो वन प्लस आर परसेंट, तो मैं देख सकता हूं वन प्लस आर जो है वो कितना है सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत, जिसको मैं लिख सकता हूं फ्रैक्शन में कितना वन बाई सिक्स सीधा जो परसेंटेज वाली टेबल है उससे, तो लिख लिया सीधा वन बाई सिक्स। तो ये हो गया कितना सेवन अपॉन सिक्स, तो ये तो एज इट इज आ गया यहाँ पर, ठीक है। अब आगे क्या आएगा, तीन साल है तो तीन रेशियो लेंगे और उन तीन रेशियो को लेने पर जो सबसे बड़ा रेशियो होगा वो ऊपर और तीनों रेशियो का टोटल कहां पर नीचे। तो लेते हैं रेशियो, तो पहला रेशियो तो वन होगा, सेकंड रेशियो क्या होगा, इसको उल्टा करके लिखेंगे तो ये छह बटा सात। दो साल होते तो यहीं पर मामला खत्म हो जाता, साल तीन है तो तीन रेशियो लेना है, तो तीसरा कैसे मिलेगा, इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर। अब ये आ गया फोर्टी नाइन, ये सेवन टाइम्स गया तो छह का सात से कितना हो गया फोर्टी टू, और ये फोर्टी नाइन से फोर्टी नाइन तो ये कितना आ गया थर्टी सिक्स। ये आपके पास यहाँ पर तीनों रेशियो आ चुका है। जैसा कि मैंने आपको कहा यहाँ पर सबसे बड़ा वाला आएगा तो तीनों में बड़ा क्या फोर्टी नाइन, नीचे क्या आएगा इन तीनों का टोटल कर लेते हैं, कितना हो गया नौ और ये ग्यारह और ये कितना हो गया आपके सात, फिर चार चार आठ और नौ और ये कितना बारह, वन ट्वेंटी, ठीक है, बस आगे आपका आंसर। तो कैंसिल कर सकते हैं इसको, तो जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल करके देखते हैं।
तो मैं देख सकता हूं 127 से ये जाएगा कितना 6 टाइम्स, फिर ये चला गया कितना 10 टाइम्स, तो ये हो गया कितना 49 का 7 से 343, क्योंकि ये क्या हो गया 7 का क्यूब, तो 343 और साथ में 0, तो 3430 रुपए हमारा आंसर होगा, जो कि हम देख सकते हैं तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए ये था आपका क्वेश्चन नंबर 25। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 26 के बारे में, जो कि हमारे Compound Interest चक्रवृद्धि ब्याज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, और इस वीडियो का भी लास्ट है, चैप्टर का भी लास्ट और वीडियो का भी लास्ट। चलिए देखते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन वही है जो हमने अभी दो क्वेश्चन किए थे, उनमें 3 साल की बात हो रही थी या 2 साल की बात हो रही थी। एक व्यक्ति 2550 रुपए उधार लेता है, वह इस धन को चक्रवृद्धि ब्याज की 4% की दर से 2 वर्ष में 2 बराबर किस्त के रूप में वापस देता है, तो प्रत्येक किस्त कितने रुपए की होगी ये हमें बताना, बता सकते हैं। हर एक किस्त का मान निकालना है, तो उधार कितना लिया गया है 2550। चलिए 1 प्लस आर परसेंट करेंगे और आर कितना है 4, तो 4% का मतलब आपको पता है कितना होगा 1/25। 4% की वैल्यू आपको पता है क्या लिख सकते हैं हम, 4 अपॉन कितना 100, तो ये कैंसिल हो गया 1 अपॉन कितना 20, ठीक है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं 1 प्लस 1 अपॉन 25, जो कि फाइनली ये दे रहा है 26 अपॉन 25। तो जो ये आया है उसे तो यहाँ पर लिख ही दीजिए हाथों हाथ मल्टीप्लाई। यहाँ पर क्या आएगा, जो रेशियो निकालेंगे उस रेशियो में सबसे बड़ा जो नंबर होगा, सबसे बड़ा जो रेशियो होगा वो ऊपर, और जितना भी रेशियो आएंगे उन सबका टोटल नीचे। कितने साल की बात हो रही है, 2 साल की, तो इसका रेशियो निकालना है। तो रेशियो निकालते समय हम क्या करते हैं, सबसे पहला तो 1 ही लेते हैं, फिर सेकंड वाला इसको उल्टा करके लेते हैं, तो ये 25/26। अब 2 ही साल है तो 2 ही रेशियो आएंगे, 3 साल होते तो आगे क्या लिखते हैं हम, 26 का स्क्वायर 600, सॉरी 25 का स्क्वायर 625 और 26 का स्क्वायर लिखते हैं 676, ठीक है। अगर 4 साल होते तो फिर 25 की पावर 3 और 26 की पावर 3 भी हम काम में लेते। तो ये रेशियो आ चुका है कितना, 26 रेशियो 20। यहां क्या आएगा, इन दोनों में जो बड़ा है, इन दोनों में बड़ा कितना है 26, नीचे क्या आएगा इन दोनों का टोटल जो कि कितना है 50। बस आ गया हमारा आंसर। हर एक किस्त निकालनी थी वो किस्त निकल के आ चुकी है। कैंसिल होने के लिए बिल्कुल कैंसिल हो जाएगा। हम देख सकते हैं 51 से इसको मैं कर लूं तो ये कितना गया 5 टाइम्स, ये गया कितना 2 टाइम्स, 2 इंटू ट्वेंटी सिक्स इंटू ट्वेंटी सिक्स मतलब 26 का स्क्वायर ही है, तो ये हो गया 676।
उसका आपको क्या करना है, डबल। तो हो गया ये डबल, छह का दो से बारह, सात का चौदह, एक पंद्रह, छह का दो से बारह और एक ये तेरह, तेरह सौ बावन रुपए, जो कि हम देख सकते हैं आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, जिसका आंसर आ रहा है सी, तेरह सौ बावन रुपए हर एक किस्त का मान होगा। तो इसी क्वेश्चन के साथ ये टॉपिक होता है कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.